मेरे पास आज एक प्रश्न है। ये प्रश्न कानपुर से अभिषेक अग्रवाल का है। ये बारहवीं क्लास के विद्यार्थी हैं। इनका प्रश्न है कि संधारित्र किसे कहते हैं और इसकी धारिता को किस तरह से डिफाइन करते हैं, किस तरह से परिभाषित करते हैं। देखिए, संधारित्र एक तरह का उपकरण है, विद्युत उपकरण है, इलेक्ट्रिक डिवाइस है, जिसमें हम इलेक्ट्रिक चार्ज को, इलेक्ट्रिक एनर्जी को स्टोर करते हैं, इकट्ठा करते हैं। इस इलेक्ट्रिक डिवाइस को हम संधारित्र कहते हैं। लेकिन जितना मैक्सिमम अमाउंट, अधिकतम मान इसमें संचित हो सकता है, स्टोर हो सकता है, जितनी अधिकतम विद्युत ऊर्जा, विद्युत आवेश हम इसमें संचित कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं, उस अधिकतम मान को हम संधारित्र की धारिता कहते हैं, संधारित्र की धारिता कहते हैं। संधारित्र एक तरह का बर्तन है विद्युत आवेश को स्टोर करने का, और इस बर्तन की जितनी मैक्सिमम कैपेसिटी है, जितना मैक्सिमम चार्ज स्टोर हो सकता है, जितनी मैक्सिमम इलेक्ट्रिक एनर्जी स्टोर हो सकती है, इस मैक्सिमम वैल्यू को हम संधारित्र की धारिता कहते हैं।